गुड मॉर्निंग बच्चों। कल हमने एग्ज़ाम्पल करे थे एक्सरसाइज 2.4 से पहले के। आज हम एक्सरसाइज 2.4 शुरू कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से किस पद का एक गुणनखंड x plus one है। हमें चार पद दिए हुए हैं किस बहुपद का, मतलब इन चारों में से किसी एक का एक गुणनखंड x plus one होगा। हमें ये चेक करना है इसका है इसका, ये इसका, ये इसका, तो हम दो प्रमेय में से किसी से भी कर लो, चाहे शेषफल प्रमेय से कर लो चाहे गुणनखंड प्रमेय से कर लो। तो शुरू करते हैं करना। फर्स्ट पार्ट है इसका, इसको हमने पी एक्स मान लिया, एक्स की cube plus x square plus x plus one. Second part को हमने मान लिया क्यू एक्स, ये हो गया एक्स की फोर प्लस एक्स की cube plus x square plus x plus one. Third part भी दिया हुआ है हमें, इसको आर एक्स मान लेते हैं, एक्स की power four plus three x की क्यूब प्लस थ्री एक्स का square plus x plus one. Fourth part को हम स्मॉल एक्स एक्स मान लेते हैं, एक्स की क्यूब माइनस एक्स का square minus two plus root two x plus root two. ये हमें चार पार्ट दिए हुए हैं और बताना है कि इनमें से किसका गुणनखंड x plus एक है। तो पहले तो हम x plus एक का शून्यक निकालेंगे। क्या करेंगे हम, x plus one is equal to zero, x is equal to minus one, ये ले लिया हमने, तो ये हो गया माइनस वन। अब शेषफल प्रमेय से, शेषफल प्रमेय में से तो ये फर्स्ट पार्ट करते हैं, p minus one, minus one की cube plus minus one square plus minus one और प्लस वन। माइनस वन को अगर तीन बार गुणा करोगे तो माइनस वन आता है, माइनस वन को दो बार गुणा करोगे तो प्लस वन आएगा, ये प्लस माइनस माइनस वन और प्लस वन। इस वाले माइनस वन से ये वन कट गया, इस वाले माइनस वन से ये वाला वन कट गया है, जीरो। तो अतः x plus one P x का गुणनखंड है। अब हम सेकंड पार्ट में चेक करते हैं इसको, q minus one, minus one की पावर फोर प्लस माइनस वन की पावर थ्री प्लस माइनस वन का square plus minus one plus one. Minus one को चार बार गुणा करोगे इसकी घात सम संख्या है तो ये वन रहेगा। ये थ्री बार गुणा करोगे, विषम संख्या है तो माइनस वन, फिर दो बार गुणा करोगे तो माइनस सॉरी प्लस वन हो जाएगा, और ये प्लस माइनस माइनस वन और प्लस वन। अब इस वाले ये वन और माइनस वन दोनों कट गए, वन और माइनस वन दोनों कट गए, आ गया वन, जीरो के बराबर नहीं है, अतः x plus one Q x का गुणनखंड नहीं है। हमें सब पे चेक करना है किस किस पे है। आर पे चेक करते हैं, आर माइनस वन, तो माइनस वन की power four plus three into minus one की cube plus three into minus one का square plus minus one plus one. Minus one को चार बार गुणा करोगे वन आता है, ये बाहर थ्री है, अंदर माइनस वन को तीन बार करोगे तो माइनस वन आएगा, थ्री है बाहर, माइनस वन को दो बार करोगे वन आएगा, ये प्लस माइनस माइनस वन और plus one, one minus three plus three, ये दोनों प्लस माइनस माइनस थ्री हो गया, यहाँ पे थ्री वन दा थ्री प्लस थ्री, यहाँ माइनस वन और प्लस वन। अब देखो इस वाले माइनस वन से ये प्लस वन कैंसिल हो गया, ये माइनस थ्री है, ये प्लस थ्री है, दोनों कैंसिल हो गए, क्या बचा वन, जीरो के बराबर नहीं है, अतः x plus one R x का गुणनखंड नहीं है। अब लास्ट पार्ट में चेक करते हैं, फोर्थ पार्ट है इसका, एक्स, यहाँ पे एस एक्स लिखते हैं, S x is equal to x की क्यूब माइनस एक्स का square minus two plus root two x और plus root two. Minus one को तीन बार करना है माइनस, ये माइनस वन को दो बार करना है minus two plus root two minus one से plus root two. Minus one को तीन बार करेंगे तो माइनस वन, या माइनस है, माइनस वन को दो बार करेंगे तो प्लस वन आ जाएगा, बाहर माइनस है तो माइनस ही रहेगा। अब ये माइनस और ये माइनस दोनों माइनस माइनस प्लस होता है, तो ये plus two plus root two आ गया और यहाँ आ गया प्लस रूट टू, ये हो गया minus two plus two plus root two plus root two, तो माइनस टू से टू कैंसिल हो गया है, ये आ गया टू रूट टू, जीरो के इक्वल नहीं है, अतः गुणनखंड नहीं है। इसका जो आंसर हुआ पूछा गया, आंसर पूछा गया आंसर लिखोगे, फर्स्ट पार्ट है एक्स की क्यूब प्लस एक्स का square plus x plus one. Second question है, गुणनखंड प्रमेय लागू करके बताइए कि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है या नहीं है। गुणनखंड प्रमेय हमें लगानी है इसमें। सेकंड का फर्स्ट पार्ट हमारा पी एक्स। सॉल्यूशन शुरू करते हैं। हमें कहा गया है गुणनखंड प्रमेय, तो पहले हम गुणनखंड प्रमेय लिख लेंगे इसकी, ये आपको याद कर लेनी है। तो गुणनखंड प्रमेय हम लिखेंगे, यदि पी एक्स घात n is greater than equal to one वाला एक बहुपद हो और ए कोई वास्तविक संख्या है तो x minus a P x का एक गुणनखंड होता है यदि P a is equal to zero, P a is equal to zero. वही हो गया जैसे शेषफल प्रमेय में होता है कि शेषफल ज़ीरो होता है, इसमें भी यही है कि पी ए ज़ीरो। ये पेज नंबर फोर्टी एट पे ncert में है आपका। तो पहले तो हम x plus one का शून्यक निकाल लेंगे। X plus one is equal to zero, x is equal to minus one. तो ए मतलब क्या हो गया, minus one. P minus one रखेंगे, टू माइनस वन की क्यूब प्लस माइनस वन का square minus minus one minus one. Minus one को तीन बार गुणा करोगे माइनस वन आएगा, वन को दो बार करोगे माइनस वन को तो वन आएगा, minus minus plus two one the two minus one, minus two plus one plus two minus one. अब ये माइनस का टू है, ये प्लस का टू, दोनों कट गए, ये वन प्लस का, ये वन माइनस का, दोनों कैंसिल हो गए, आ गया जीरो। तो इसमें हम कह सकते हैं कि ये इसका गुणनखंड है। सेकेंड पार्ट, ये पी एक्स, ये जी एक्स, आपको एग्ज़ाम में इन तीनों में से एक पार्ट आना है। तो एक पार्ट में आप यहाँ पे फिर से यहाँ पे गुणनखंड प्रमेय लिखेंगे एग्ज़ाम में। मैंने एक ही बार लिख दी है। अगर ये पार्ट अकेला आता है तो आप यहाँ पे ये ऊपर वाली गुणनखंड प्रमेय सारी लिखेंगे। फिर ये जी एक्स है, एक्स प्लस वन का शून्यक, फिर ये निकालेंगे जैसे ऊपर निकाला है तो गुणनखंड प्रमेय आपको लिखनी है। X is equal to minus one, शून्य हो गया minus one, P minus one, minus one की three, three into minus one का square, three into minus one plus one, Minus one plus three, minus one का स्क्वायर वन हो गया, ये plus minus minus three plus one, minus one plus three minus three plus one, ये प्लस थ्री और माइनस थ्री कैंसिल हो गया आपस में, ये one minus a one plus दोनों आपस में कैंसिल हो गए, जीरो आ गया। तो यहाँ भी हम कहेंगे जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है। थर्ड पार्ट आपका जी एक्स दिया हुआ एक्स माइनस थ्री और पी एक्स दिया हुआ एक्स की क्यूब माइनस फोर एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स प्लस सिक्स। यहाँ अगर एग्ज़ाम में खाली ये वाला पार्ट आता है आपको, तो पहले आप गुणनखंड प्रमेय लिखेंगे, उसके बाद आप ये क्वेश्चन शुरू करेंगे। तो जी एक्स आपका एक्स माइनस थ्री, इसका हमें शून्यक निकालना है, x is equal to three. तो यहाँ पे लिखोगे एक्स माइनस थ्री का शून्यक कितना हो गया थ्री। अब पी थ्री यहाँ पे लिख दोगे गुणनखंड प्रमेय से, एग्ज़ाम में आप पूरी आप प्रमेय भी लिखोगे। ये हो गया थ्री की क्यूब। इस तरह से जो सेकंड पार्ट करवाया उसमें भी लिख लेना गुणनखंड प्रमेय से। फोर इंटू थ्री का square plus three plus six, three three nine three twenty seven minus three nine four thirty six plus three plus six, twenty seven में थ्री और सिक्स को ऐड कर दोगे minus thirty six, thirty six minus thirty six is equal to zero. यहाँ भी लिख दोगे आप जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है। नेक्स्ट पार्ट है इसका थर्ड पार्ट, थर्ड क्वेश्चन, के का मान ज्ञात कीजिए। ये इम्पोर्टेंट है, फोर्थ इम्पोर्टेंट है, फिफ्थ इम्पोर्टेंट है। के का मान ज्ञात कीजिए जबकि निम्नलिखित स्थितियों में प्रत्येक स्थिति में x minus one P x का एक गुणनखंड हो। इसमें दे रखा है x माइनस वन गुणनखंड है और के का मान ज्ञात करना है। इसमें हमें ये चार पार्ट में दिए हुए हैं। ये क्वेश्चन है हमारे पास, के का मान ज्ञात करना है जबकि हाँ, यदि x minus one P x का गुणनखंड है। सोल्यूशन शुरू करते हैं। फर्स्ट पार्ट है इसका हमारा, पी एक्स हमें दिया हुआ है एक्स का square plus x plus k। अब पेज नंबर फोर्टी एट पे गुणनखंड प्रमेय है आपकी।